हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर मीनू और आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं जिस टॉपिक पे डिस्कस करने जा रही हूँ वो है hydrosere. अब ये जो hydrosere है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है इकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, और इससे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं 15 मार्क्स के, और कभी-कभी ये शॉर्ट नोट्स में भी पूछा जाता है 5 मार्क्स के क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन पॉइंट के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए मैं आज इसके बारे में डिस्कस करूँगी। तो चलिए बात करते हैं hydrosere के विषय में। अब hydrosere क्या है इसे समझते हैं। तो सबसे पहले हाइड्रो मीन्स होता है वाटर, तो इसमें और शियर मीन्स होता है changes in different community in a succession, that is called sere. तो अब किसी भी वाटर बॉडी में जो भी सक्सेशनल चेंजेस होते हैं उसे जब स्टडी किया जाता है तो उसको हम लोग hydrosere कहते हैं। तो एक फॉर एग्जांपल जैसे एक कोई पॉन्ड है, पॉन्ड हो सकता है, लेक हो सकता है, कोई भी वाटर बॉडी, और उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के कम्युनिटीज़ जो होंगे वो कंटिन्यूअस चेंज होते रहेंगे, पायोनियर से लेकर करके seral community से एंड में वे अपने क्लाइमेक्स को पहुंचते हैं। और ये पूरा प्रोसेस ecological succession का एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है। तो अगर बात करें hydrosere की, तो ecological successions which begin in ponds, lake and marshes, और कहीं पर भी जहाँ पर भी वाटर लॉगिंग है उस जगह पर अगर सक्सेशन होता है, for example ponds, lake, marshes, तो इसे हम लोग कहते हैं, या तो बोलेंगे hydrarch, और hydrarch जो है वो hydrosere का ही एक और नाम है। जैसे hydrosere तो है ही, उसे हम लोग hydrosere तो कहते ही हैं, और इस hydrosere को ही hydrarch भी कहते हैं। और अगर हम लोग एक कुछ प्रॉपर्टीज़ ऑफ पॉन्ड या लेक की बात करें, यानी वाटर बॉडी की बात करें, तो जो सेंटर पोर्शन होता है किसी भी पॉन्ड या लेक का, वहाँ पर वाटर होता है deep. Water is deep in the middle and becomes progressively shallow towards the bank. अब अगर हम लोग एक लेक के एग्जाम्पल को देखते हैं तो इस तरीके से एक वाटर, एक लेक है या पॉन्ड है, हम लोग पॉन्ड कह सकते हैं, और उसमें वाटर है। अब इसमें मानते हैं ये वाटर है, वाटर का लेवल है, ये वाटर का लेवल है इस पॉन्ड का। तो अब इसमें हम लोग क्या देखते हैं कि प्रोग्रेसिवली ये जो वाटर है और इसकी जो गहराई है मिडिल वाले पोर्शन में बहुत ज़्यादा गहरा है, और जो किना प्रोग्रेसिवली मिडिल से किनारे की तरफ वाला जो रीजन है यहाँ पर ये शैलोवर होता गया है, मतलब मिडिल पोर्शन में डीप और किनारे की तरफ शैलो है, यानी कम गहरा है। The various stages and the progress, अलग अलग स्टेजेस में जो प्रोग्रेस होते हैं, progress which results in the development of climax community, that is develop development of mesic forest from a pond, describe briefly as follows. अब हम लोग क्या करेंगे कि इसमें हम लोग देखेंगे सक्सेशन जो है प्लांट का सक्सेशन, यानी मिडिल ऑफ द पॉन्ड, ये पूरा पॉन्ड वाला जो एरिया है, ठीक है, यहाँ से प्लांट का सक्सेशन, इस पॉन्ड से प्लांट का सक्सेशन किस तरीके से प्रोग्रेस होता है, और ये हाइड्रोफाइटिक एनवायरनमेंट से शुरू होकर के, यानी वाटरी एनवायरनमेंट से शुरू होकर किस तरह लैंड के टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में हम लोग सक्सेशन को देखते हैं, ये हम लोग पूरे इस hydrosere में देखेंगे। तो hydrosere अगर हम लोग इसको समराइज वे में बात करें तो hydrosere सक्सेशन का एक एग्जाम्पल है जिसमें प्लांट सक्सेशन वाटर बॉडी से शुरू होके वो मतलब हाइड्रोफाइटिक एनवायरनमेंट से शुरू होकर करके वो मेजोफाइटिक एनवायरनमेंट में वो क्लाइमैक्स पर पहुंचता है। तो इसका प्रोग्रेशन की बात करें तो डायरेक्शन कैसा होगा, हाइड्रोफाइट से स्टार्ट होकर कर करके टुवर्ड्स उसका डायरेक्शन हो जाएगा एरोहेड climax community यानी forest कम्युनिटी की तरफ। अब ये जो पूरा प्रोसेस है hydrosere का, ये इसको हम लोग पूरे सक्सेशन की अगर बात करें तो hydrosere के सक्सेशन को हम लोग ओवरऑल थ्री कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट है pioneer community, उसके बाद seral community और climax community. ये प्रोग्रेशन होता है। सबसे पहले पायोनियर्स कम्युनिटी जो है वो एंटर करेंगे पॉन्ड में, उसके बाद कंटिन्यूअस वे चेंज होते जाएंगे, रिप्लेस होते जाएंगे उसके बाद आने वाली कम्युनिटी से, और एंड में जो अनरिप्लेसेबल और अनचेंजेबल जो कम्युनिटी स्टेबल कम्युनिटी होगी उसे हम लोग कहते हैं climax community. अब अगर कुछ क्लाइमैक्स कुछ अगर पूरे ओवरऑल इस कम्युनिटी में hydrosere के बेसिस पे अगर स्टेजेस की बात की जाए तो सबसे पहले आने वाले जो होते हैं वो होते हैं कुछ फाइटोप्लैंक्टन्स। अब phytoplankton stage में कैसे प्लांट्स आ सकते हैं, एल्गी वगैरह आ सकते हैं, या वैसे जो हम लोग फाइटो मीन्स प्लांट्स और प्लैंक्टन्स मीन्स जो वाटर में फ्लोट करते रहेंगे या वाटर एनवायरनमेंट में रहेंगे।
ये चेंज phytoplankton stage जो है ये चेंज हो जाएगा और रिप्लेस हो जाएगा किससे, rooted submerged stage से। तो पहला जो सीयर स्टेज है, first sere stage is rooted submerge stage, और rooted submerged stage किससे चेंज हो जाएगा, रिप्लेस हो जाएगा। rooted submerged stage को रिप्लेस करेंगे floating stage के प्लांट्स। तो second sere stage, first sere stage है rooted submerge, second sere stage है floating submerge, third sere stage जो होगा, जो फ्लोटिंग, फ्लोटिंग स्टेज को जो रिप्लेस करेगा that is reed swamp stage, third stage है। उसके बाद आ जाएगा फोर्थ में sedge meadow stage और फिफ्थ में आएगा woodland stage. अब ये जो जितने भी ये कम्युनिटी हम लोग फाइव कम्युनिटीज़ देखते हैं, ये सभी सीराल कम्युनिटीज़ हैं, यानी चेंजेबल हैं, एक दूसरे से रिप्लेस होते जाएंगे। और जो pioneer community से लेके seral community का कैरेक्टरिस्टिक ये होता है कि ये कंटिन्यूअस चेंज होते जाते हैं जो आने वाले स्पीशीज़ हैं उनसे। लेकिन जब ये स्टेज forest stage यानी अपने क्लाइमेक्स में पहुंचता है तो जो फॉरेस्ट कम्युनिटी होती है वो स्टेबल होती है, इसीलिए इसे क्लाइमेक्स कहा गया है। और इसमें अगर कुछ चेंजेस भी आते हैं तो इतने बहुत ज़्यादा ऑब्जर्वेबल चेंजेस नहीं होते हैं, बल्कि वो सारे चेंजेस स्टेबिलिटी को ही प्रमोट करते हैं और इसकी वजह से इसीलिए इसे climax community कहा गया है। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट जो आने वाले स्लाइड्स हैं उसमें कुछ जो इम्पोर्टेंट इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं और किस तरीके से इसे स्टडी करते हैं, क्या इफेक्ट होता है, इन सभी के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो अभी तक मैंने जो बताया hydrosere के स्टेजेस पे, उसमें अगर हम लोग इस डायग्राम के मदद से अगर इसे समझने की कोशिश करें तो यहाँ एक पॉन्ड दिखाया गया है। अब जो ये पॉन्ड है, इस पॉन्ड में बहुत सारे वाटर, जैसे अगर कोई भी पॉन्ड में सक्सेशन स्टार्ट होता है तो सबसे पहले न्यूली फॉर्म्ड वो पॉन्ड होना चाहिए, उसमें कुछ नेसेसिटी है, जैसे न्यूली फॉर्म्ड पॉन्ड हो जिसमें पहले से कोई भी वेजिटेशन नहीं हो। तो अगर वाटर कुछ दिन किसी भी पॉन्ड में रहेगा तो उसमें सबसे पहले जो आने वाले प्लांट्स होंगे they are algae. Algae हो सकते हैं, साइनोबैक्टीरिया हो सकते हैं, और जैसे एल्गी, और ये क्या है, सभी ग्रीन प्लांट्स हैं, ऑटोट्रॉफिक प्लांट्स हैं या लोअर प्लांट्स हम लोग कह सकते हैं, और ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं। इसके अलावे ये इसमें वाटर में floating stage में, फ्लोटिंग यानी सबमर्ज या फ्लोटिंग वाटर में रहेंगे किसी भी फॉर्म में। तो ये हो गए सबसे पहले आने वाले स्टेज।
उसके बाद ये जो कम्युनिटी है ये रिप्लेस हो जाएगा और कंटिन्यूअस ये जो प्रोग्रेशन है टुवर्ड्स वाटर, वाटर में पायोनियर स्पीशीज़ एल्गी वगैरह है, इसके बाद में ये जो एक फॉरेस्ट कम्युनिटी को पूरा अटेंड करता है, हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे। और अगर यहाँ लैंड की हम लोग लैंड पोर्शन की बात करें तो जो ये पॉन्ड पोर्शन है, पॉन्ड के नीचे जो ये डीप से दिखाया है ये सिल्टिंग, सिल्टिंग यानी जो मड फॉर्मेशन होता है पॉन्ड का, ये उसको दिखाया गया है सेडिमेंटेशन के प्रोसेस को। अब इसमें सबसे पहले कुछ एल्गल बॉडीज़ आएंगे, इसके बाद कुछ फ्लोटेड सबमर्ज प्लांट्स आएंगे, सबमर्ज के बाद कुछ फ्लोटिंग आएंगे और फ्लोटिंग के बाद में बहुत सारे एम्फीबियस प्लांट्स, कुछ रीड स्वाम्प वाले वैरायटी, बहुत सारे एम्फीबियस प्लांट्स आएंगे। और एम्फीबियस प्लांट्स ऐसे प्लांट्स जो कि वाटर में भी रह सकते हैं और जो डम्प सॉइल है वहाँ भी रह सकते हैं। उसके बाद में कुछ सेज मिडो वाले प्लांट्स आएंगे। सेज मतलब जहाँ तक ये वाटर, जो पॉन्ड का जो वाटर है उसका जो शेड होगा, शेड यानी जहाँ तक भी वाटर से जो मिट्टी है गीला रहेगा, यहाँ तक कुछ वेटलैंड प्लांट्स मिलते हैं जिसे हम लोग sedge meadow stage कहते हैं। कुछ वेटलैंड प्लांट्स मिलेंगे जैसे ब्रैम्बल्स है, स्मॉल श्रब्स है, ग्रासेस है, ये सभी मिलेंगे। उसके बाद में जो स्टेज आएगा, जैसे हम लोग यहाँ देख रहे हैं एल्डर और विलो के कुछ प्लांट्स हैं, तो यहाँ पर ये स्टेज हो गया woodland stage. और woodland stage कैसे कैरेक्टराइज होगा कि यहाँ पर स्मॉल ट्रीज रहेंगे। उसके बाद जो स्टेज होगा वो हो जाएगा क्लाइमेक्स स्टेज। और क्लाइमेक्स जैसे ओक वुडलैंड वगैरह, इसे ये इससे ओक वुडलैंड से ये हम लोग इसको कैरेक्टरिस्टिक या डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। तो इसमें सेडिमेंटेशन और यहाँ पर बहुत अच्छे से ये सॉइल का कंडीशंस भी दिखाया गया है कि एक जो भी पॉन्ड एरिया है उसके आसपास किस टाइप के सॉइल होते हैं और वो कितना उसमें वाटर वेट कितना होता है, ठीक है। और इसके ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है क्योंकि सॉइल बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है और बहुत इंपॉर्टेंट डिमांड है टू ग्रो अ प्लांट्स। तो बहुत सारे प्लांट्स के डेवलपमेंट के लिए सॉइल और उसका मॉइस्चर जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट कंडीशंस है। तो इसके बेसिस पे hydrosere में भी बहुत सारे जो कम्युनिटीज़ हैं इसका डेवलपमेंट होता है। अब ये एक डायग्राम है जो मैंने बुक से लिया है। तो इस डायग्राम में हम लोग देख सकते हैं कि किस तरीके से इकोलॉजिकल प्रोग्रेशन है। यहाँ पर फाइटोप्लैंक्टन्स यानी कुछ एल्गल जो बॉडीज़ हैं इसे हम लोग देख सकते हैं। और उसके बाद में इसका प्रोग्रेशन है, सबसे पहले फाइटोप्लैंक्टन या जू प्लैंक्टन स्टेज, उसके बाद submerge plant stage, submerge rooted plant stage या सबमर्ज स्टेज, उसके बाद फ्लोटिंग हाइड्रोफाइट्स, उसके बाद reed swamp stage है, अब देखिए यहाँ पर phytoplankton stage यहाँ दिखाया गया है। उसके बाद में सबमर्ज रूटेड प्लांट्स, यानी या इस जगह पर देखिए ये सभी सबमर्ज रूटेड प्लांट्स है। सबमर्ज स्टेज यहाँ पर स्टेज टू भी बताया गया है इसको। और इसमें क्या है कि जो पौधे होते हैं वो पानी के अंदर में पूरी तरीके से डूबे हैं, लेकिन नीचे जो बॉटम है सबस्ट्रेटम, वहाँ से वे एंकर्ड है, यानी उनका रूट जो है नीचे मड में एंकर्ड है। उसके बाद आता है फ्लोटिंग हाइड्रोफाइट्स। अब फ्लोटिंग हाइड्रोफाइट्स भी या तो रूटेड फ्लोटिंग हो सकते हैं या तो फिर वो फ्री फ्लोटिंग भी हो सकते हैं। तो रूटेड फ्लोटिंग की बात करें तो निम्फिया और वाटर लिली, ये सभी इसके एग्जाम्पल्स हैं। यहाँ देखिए ये एंकर्ड हैं सॉइल में और या मड में। उसके अलावा इसका जो लीफ और फ्लावर है वो बाहर पानी के बाहर में जाकर करके फ्लोट भी हो रहा है। ये दोनों इसी टाइप के एग्जाम्पल्स हैं। इसके बाद आता है reed swamp stage, ये फ्लोटिंग हो गया। इसके बाद हो गया reed swamp stage. Reed swamp stage ये, ये उस रीजन में होता है जहाँ पर अगर ड्राई सीजन्स में अगर तालाब का पानी कम हो जाए तो एटलीस्ट उस लेवल तक वो मेंटेन रहता है, और न, और अगर बहुत ज़्यादा उसमें पानी हो तो वो रीज़न जो है वो हमेशा वाटर फ्लडेड रहता है। तो ऐसे इस रीज़न में ऐसे प्लांट्स रीड स्वाम्प में डेवलप होते हैं जो कि एम्फीबियस नेचर के होते हैं। रीड स्वाम्प स्टेज हो या मार्श मीडो स्टेज हो, इसमें ऐसे प्लांट्स डेवलप होंगे जो कि एम्फीबियस नेचर के होंगे, यानी वाटर में भी डेवलप करेंगे और जो लैंड टेरेस्ट्रियल जो हैबिट है उनका उसमें भी वो डेवलप करेंगे। दोनों ही कंडीशन में अपने लाइफ को सस्टेन कर सकते हैं। अब इसमें जो प्लांट्स हैं वो प्योरली सबमर्ज्ड और रूटेड प्लांट होंगे रीड स्वाम्प स्टेज में, और सबमर्ज प्लांट होने का, सबमर्ज यानी आधे डूबे हुए होंगे, आधे वाटर बॉडी से बाहर होंगे, बाहर की तरफ से वो दिखेंगे, वैसे हो गए reed swamp stage. उसके बाद है मार्शमेलो स्टेज, और इसको हम लोग कहते हैं शैलो रूटेड वेजिटेशन यहाँ पर होगा। शैलो रूटेड वेजिटेशन का मतलब यहाँ पर जो वाटर जो है वो बहुत ही कम डीप होगा, शैलो रीजन होगा, और शैलो रीजन की वजह से जो रूट है वहाँ पर वो बहुत ही कम डेवलप होगा, क्योंकि वहाँ पर जो मडी कंटेंट है वो थोड़ा कंपैरेटिवली जो सेंट्रल रीजन है उससे कम है। तो इस रीजन में मार्शमेलो, मार्श मीडो या फिर वैसा जहाँ पर वाटर का शेड हो, शेड जैसा मैंने बताया कि पॉन्ड के आसपास जो वेटलैंड प्लांट्स होते हैं, मिट्टी गीली होती है वहाँ तक जो प्लांट्स स्पेशलाइज्ड प्लांट्स उस एरिया में ग्रो करते हैं, that are called wetland plants. तो इसमें मार्शमेलो स्टेज में, reed swamp stage में कुछ वेटलैंड प्लांट्स जो है वो ग्रो करेंगे। उसके अलावे जो उसके बाद आता है नेक्स्ट स्क्रब स्टेज। अब स्क्रब फॉरेस्ट क्या है? स्क्रब फॉरेस्ट वैसे फॉरेस्ट होते हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा ट्री नहीं होते हैं, ट्री तो स्कैटर्ड होंगे और स्मॉल ट्रीज होते हैं, लेकिन ज़्यादा वो डोमिनेंट होता है हर्ब और बुशेस से, मतलब बुशी फॉरेस्ट होगा वो। तो उस टाइप का जो बुशी फॉरेस्ट या श्रबी फॉरेस्ट होता है उसको हम लोग स्क्रब स्टेज कहते हैं, और इसमें कुछ ग्रासेस और बुशेस जो हैं वो डेवलप होते हैं।
और इसके बाद जो स्टेज होगा वो वुडलैंड, वुडलैंड के बाद ट्रांसफॉर्म हो जाएगा फाइनली forest stage में। अब woodland stage क्या होगा कि जो श्रब्स हैं उसको छोड़ कर करके बहुत जब श्रब्स का जो कंपोजिशन है किसी फॉरेस्ट में कम होने लगेगा और जो स्मॉल ट्रीज है उनका प्रोपोर्शन बढ़ने लग जाएगा, तो वो स्टेज को हम लोग कहेंगे woodland stage. और woodland stage के बाद में फाइनली climax community आ जाती है जिसे हम लोग कहते हैं forest stage. Forest stage यानी उसमें मैच्योर बड़े बड़े जो ट्रीज़ हैं, बहुत ही लार्ज ट्रीज़ हैं, वो सारे डोमिनेंट हो जाते हैं और स्मॉल ट्रीज़ जो हैं वो धीरे धीरे शिफ्ट होने लग जाते हैं towards the side of the forest. और सेंट्रलाइज रीजन में पर्टिकुलर वहाँ पर जो climax community यानी फॉरेस्ट कम्युनिटी की डोमिनेंसी हो जाती है। अब चलिए इसे पूरे कम्युनिटीज़ को हम लोग उसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स को देख लेते हैं। ओवरऑल तो हमने समझ लिया। तो पहला जो कम्युनिटी है उसे स्टार्ट होगा pioneer community से। तो पाई किसी भी पॉन्ड में, वाटर बॉडी में सबसे पहले अगर एक न्यूली फॉर्म्ड वाटर बॉडी है और वहाँ पर सिर्फ वाटर है, तो वाटर होने के बाद में उसमें कुछ कंपैरेटिवली ऑर्गेनिक कंटेंट उसके वाटर में कम होगा, लेकिन इनऑर्गेनिक कंटेंट हाई होता है। और वाटर है तो रेन या किसी चीज़ से हो सकता है उसके संग में वाटर में कुछ स्पोर्स आ, आ गए हो एल्गी के, और जिसकी वजह से वहाँ पर एल्गल ग्रोथ हो जाता है। तो न्यूली फॉर्म्ड जो पॉन्ड है उसमें अभी तक कोई वेजिटेशन नहीं था, और कुछ दिन वाटर लॉगिंग के बाद में फर्स्ट जो वेजिटेशन है वो होता है एल्गी। एल्गी हो सकते हैं, एल्गी के अलावे जिसको हम लोग फाइटोप्लैंक्टन्स कहते हैं, एल्गी के अलावे उसमें कुछ साइनोबैक्टीरिया हो सकते हैं, उसके अलावे कुछ जू प्लैंकटन यानी पैरामीशियम, अमीबा, इस टाइप के जो माइक्रोस्कोपिक जो ऑर्गेनिजम्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, वो हो सकते हैं। अब इनिशियली ये जो सारे ही माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं ये वाटर में सबसे पहले आने वाले लिविंग बीइंग्स हैं, इस वजह से इन्हें सबसे फर्स्ट हैं, इसलिए इन्हें जिस कैटेगरी में रखा गया है that is called pioneer community, और इन्हें pioneer community की कैटेगरी में रखा गया है। और इस स्टेज, चूँकि ये पूरा कैरेक्टराइज हो रहा है ये स्टेज phytoplankton के थ्रू, इसलिए इसे हम लोग कहते हैं phytoplankton stage. It is the first step in succession, ये फर्स्ट स्टेप है, and can be found newly formed man made pond और lake. This is characterise by bottom barren of the plant life. अब बॉटम बैरन क्या है कि जो बॉटम है वहाँ पर कोई भी प्लांट लाइफ पहले से कोई भी प्लांट नहीं है वहाँ पर मौजूद, और ये फर्स्ट मतलब पूरा वाटर में ये फर्स्ट एंटरिंग जो भी लिविंग बीइंग है।
This phytoplankton after death settles to the bottom and decay as humus. This humus mixes with the silt and clay, clay particle brought run off by water and form soil. अब ये क्या, इसका कैरेक्टराइज, कैरेक्टराइजेशन क्या होता है कि जब पहली बार एल्गी या जो बैक्टीरिया है वो आकर के उस पॉन्ड में अपने आप को सस्टेन किए, अपने लाइफ को स्टेब्लिश कर लिए, वहाँ पे उनका लाइफ साइकिल परफॉर्म होने लगा, वो अपने नंबर्स को वहाँ बढ़ाने लगे, तो उनका लाइफ साइकिल कंप्लीट हो जाने के बाद में उनका डेथ एंड डीके होगा। और डेथ एंड डीके होने के बाद में वो जब मरेंगे तो उनका जो वेस्ट बॉडी है डीके, वो ह्यूमस के फॉर्म में ट्रांसफॉर्म हो जाएगा, जो कि नीचे बॉटम में जो सिल्ट है उसके संग में मिक्स हो जाएगा, सिल्ट एंड क्ले के संग में मिक्स हो जाएगा और वो वाटर के संग में, अ, जो रन ऑफ होते होते यानी सेटल्ड होते होते नीचे वाटर के बॉटम में यानी पॉन्ड के बॉटम में, ये पॉन्ड है, पॉन्ड के बॉटम में सेटल्ड होने के बाद में पॉन्ड के बॉटम में यहाँ पर क्लेई यानी ऑर्गेनिक क्लेई मैटर का सिंथेसिस ये करने लगेगा और जिसकी वजह से यहाँ पर ह्यूमस पार्टिकल्स का जो कंटेंट है वो बढ़ जाएगा और जो पॉन्ड है वो कंपैरेटिवली न्यूली फॉर्म से थोड़ा सा शैलोवर हो जाएगा, यानी इसकी जो गहराई है पहले से, पहले इतनी थी, ठीक है, अभी ये गहराई थोड़ी कम हो जाएगी। Increasing light penetration become suitable for the rooted submerged plants. अब इसमें क्या होगा कि अब ये जो थोड़ा सा जो सॉइल का कंपोजिशन, ऑर्गेनिक कंपोजिशन ये बढ़ जाएगा ह्यूमस में, ये अनसूटेबल हो जाएगा, अ, जो बहुत सारे एल्गी हैं उसके लिए, क्योंकि वाटर का ऑर्गेनिक कंटेंट और जो केमिकल कंपोजिशन है अभी तक जो, अ, जो एल्गी था उसके ग्रोथ के लिए या माइक्रो ऑर्गेनिज्म के ग्रोथ के लिए प्रमोट कर रहा था, वो अनसूटेबल होकर करके रूटेड सबमर्ज प्लांट्स के ग्रोथ के लिए ये एक सूटेबिलिटी और एनवायरनमेंट, जो सूटेबल एनवायरनमेंट वो, अ, उनको प्रो-, देगा नेक्स्ट स्टेज के प्लांट्स के लिए। अब देखिए मैंने किस टाइप के एल्गी जो है इस एनवायरनमेंट में ग्रो करते हैं उसके लिए मैंने यहाँ कुछ, अ, जो इमेजेस है उसे लगा रखा है। जैसे फर्स्ट हम लोग देखते हैं ये है वॉल्वॉक्स। वॉल्वॉक्स की कॉलोनी हो सकती है, एल्गी में डायटम्स हो सकते हैं, स्पाइरोगायरा, क्लामाइडोमोनास, इसके अलावे अमीबा और पैरामीशियम, ठीक है, ये जू प्लैंकटॉन्स के एग्जाम्पल्स हैं। तो जितने भी ग्रीन प्लांट्स हैं दे आर फाइटोप्लैंक्टन्स और जो अमीबा एंड पैरामीशियम है दे आर जू प्लैंक्टन्स। तो इस सभी तरह के जो पायोनियर स्पीशीज़ के ये एग्जाम्पल्स हैं और ये सभी पायोनियर के, अ, श्रेणी में आते हैं जो कि पहले, सबसे पहले पहुंचने वाले हैं पॉन्ड में।
उसके बाद जो नेक्स्ट कम्युनिटी आती है जो रिप्लेस करेगी पायोनियर कम्युनिटीज़ को, that are called seral community. अब यहाँ से कम से कम फाइव स्टेजेस हैं जो सिराल स्टेजेस हैं या सिराल कम्युनिटीज़ को फॉर्म करते हैं, और इसमें भी फाइव शीयर स्टेजेस आएंगे। तो इस पूरे शीयर स्टेजेस में मैंने यहाँ टू लिखा है, लेकिन सिराल कम्युनिटी के लिए ये फर्स्ट है, लेकिन ओवरऑल जो hydrosere का ये सेकंड स्टेज है जहाँ से सिराल कम्युनिटी के स्टेजेस शुरू होते हैं। तो चलिए बात करते हैं rooted submerged stage की। This stage is found where the water is less than twenty feet in depth. अब ये स्टेजेस वैसे जगह से, वैसे वाटर की गहराई से शुरू होते हैं जहाँ की गहराई बीस फीट हो। The plants are entirely submerged, जो प्लांट्स होंगे वो कम्प्लीटली सबमर्ज्ड होंगे। Prominent submerged plants includes pond weeds that is Potamogeton, hornwort, Ceratophyllum, eel grass, hydra, hydrilla, Chara, Ranunculus. ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो इस जो ट्वेंटी फीट डेप्थ वाले प्लांट्स मतलब इस कैटेगरी में आएंगे rooted submerged stage के प्लांट्स में। और ये सभी इसमें कुछ सबमर्ज प्लांट्स भी आते हैं, और rooted सबमर्ज यानी जो सॉइल फॉर्मेशन हुआ है विथ ह्यूमस, और किसकी वजह से हुआ, एल्गल जो death and decay of algae का थैलस है उसकी वजह से जो नीचे ह्यूमस कंटेंट बढ़ा है उसकी वजह से ये वहाँ पर सॉइल का फॉर्मेशन हुआ है, और उसकी वजह से ये जो rooted submerge stage के जो पौधे हैं इनके रूट्स को एंकर एंकर्ड करने का एक जगह मिला, जिसकी वजह से ये स्टेज जो है वहाँ पर फेवर हुआ और ये इस टाइप के प्लांट्स वहाँ ग्रो करते हैं। अब क्या होगा, अब ये प्लांट्स भी ग्रो करेंगे, rooted सबमर्ज प्लांट्स के स्टेज के जो प्लांट्स हैं वो भी वहाँ ग्रो करेंगे, अपने लाइफ साइकिल और ग्रो करके सक्सेसिवली वहाँ स्टेब्लिश हो जाएंगे। स्टेब्लिशमेंट के बाद में वे अपने लाइफ साइकिल को परफॉर्म करेंगे। पूरा लाइफ साइकिल कंप्लीट हो जाने के बाद में जब इनकी जीवन अवधि खत्म हो जाएगी तो फिर ये इनका भी डेथ एंड डिके होने लगेगा। फिर क्या होगा, when these plants die there they remain sink to the bottom and they form humus. अब ये भी नीचे सिंक हो जाएंगे बॉटम में और वहाँ पर जो ऑर्गेनिक कंटेंट्स है उसमें और एडिशन करेंगे in the form of humus. They also help in depositing soil particles at the bottom. As a result of these reactions, water becomes shallow and habitat becomes unsuitable for the submerged plants, which in turns are replaced by floating plants. अब ये क्या होगा, इसमें भी जो पॉन्ड है, पॉन्ड है जिसमें पहले से ही जो कुछ डिपोजिशन एल्गी की वजह से हो चुका है पॉन्ड के बॉटम में सॉइल का डिपोजिशन। अब ये जो आएंगे rooted सबमर्ज प्लांट, ये और भी ज़्यादा ऊपर तक इसमें ऑर्गेनिक कंटेंट को और सॉइल को और डिपॉजिट कर देंगे। तो अब क्या होगा, ये दो स्टेजेस के बाद में जो जो गहराई है उस पॉन्ड की वो और कम हो जाएगी और वो और कम गहरा हो जाएगा और उसका जो बॉटम है वो राइज होने लगेगा।
और ये जो एनवायरनमेंट है और ऑर्गेनिक कंटेंट ज़्यादा होने से ये अनसुटेबल हो जाएगा कुछ रीटेड, rooted submerge प्लांट के स्टेज के लिए, और कुछ ऐसे क्योंकि वो पूरे अब वाटर इतना सफिशिएंट नहीं हो पाएगा कि पूरा जो प्लांट का लेंथ है वो इसके नीचे ही रह पाए। तो अब क्या होगा, ये हाइट इंक्रीज होने की वजह से जो ऐसे प्लांट्स के लिए ये फेवरेबल हो जाएगा जो कि वाटर के ऊपर भी ग्रो करेंगे, ठीक है, कुछ वाटर में और वाटर के जो आउटर सरफेस है वहाँ तक प्लांट्स का जो है वो आ, उसका शूट और लीव्स जो है वो ग्रो करने लगेंगे और ये एनवायरनमेंट प्रमोट करेगा नेक्स्ट स्टेज के प्लांट्स के लिए। They are called rooted, they are called floating stage. तो इससे पहले कि हम लोग floating stage के प्लांट्स में जाएं, हम लोग कुछ एग्जांपल्स जो मैंने बात किया है उस प्लांट्स को हम लोग देखते हैं। ये आइडेंटिफिकेशन पर्पस से भी थोड़ा सा हेल्प होगा इसमें। तो देखिए ये जो रूटेड सबमर्ज प्लांट्स हैं इसमें पोटेमोजिटॉन, ठीक है, पोटेमोजिटॉन है, सिरोटोफाइलम है, उसके अलावा वेलिसनेरिया सबसे एग्जाम अच्छा एग्जाम्पल है वेलिसनेरिया, जिसे हम लोग टेप ग्रास भी कहते हैं, और ये कम्प्लीटली सबमर्ज होता है वाटर के अंदर। और जो पोटेमोजिटॉन होता है, सिरेटोफाइलम है, ये सभी अपने वेजिटेटिव स्टेज में सबमर्ज रहते हैं, लेकिन जब उनका फ्लावरिंग यानी रिप्रोडक्टिव स्टेज आता है तो ये थोड़ा इनका जो फ्लावर है वो फ्लोट करता है सरफेस पे। इसके अलावा कारा और रैननकुलस भी है, ये सभी वाटर जब कम होगा तो ये दिख, दिखाई देने लगते हैं वाटर के सरफेस पे, और ये पिक्चराइजेशन वैसे ही किया गया है। और वाटर जब सफिशिएंटली फुल रहता है उस समय कम्प्लीटली सबमर्ज रहते हैं वाटर के अंदर। अब नेक्स्ट जो थर्ड स्टेज है हम लोग बात करते हैं वो है floating stage. तो फ्लोट, जैसा कि पता है, फ्लोटिंग मतलब होता है तैरना। तो इसके जो पौधे होंगे उसका एंकर्ड फ्लोटिंग में दो तरीके के हो सकते हैं, एंकर्ड फ्लोटिंग हो सकते हैं यानी रूटेड फ्लोटिंग हो सकते हैं, और फ्री फ्लोटिंग भी हो सकते हैं। ये दोनों टाइप के पौधे इसमें हो सकते हैं। और ये कैसे जगह पर मिलेंगे, the stage is present where the water is only six to eight feet deep. अब वाटर वैसे जगह पर मिलेंगे जहाँ पर वाटर जो है वो six to eight feet deep है। This includes rooted plants with floating leaves like Nymphaea, Nelumbo, Aponogeton, Monocarya, Trapa. ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो कि जो रूटेड फ्लोटिंग प्लांट्स होते हैं उनके हैं। इसके अलावे कुछ फ्री फ्लोटिंग प्लांट्स भी होते हैं, मतलब उनका रूट होगा लेकिन वो सॉइल में एंकर्ड नहीं होकर करके वाटर में फ्लोट करेगा स्टेम और जो रिप्रोडक्टिव बॉडीज है फ्लावर फ्रूट्स उसके संग। इसके एग्जाम्पल्स हैं Pistia, Azolla, Lemna, Spirodela, Wolffia, Eichhornia. इसमें कुछ एंजियोस्पर्मिक प्लांट्स भी हैं और कुछ टेरिडोफाइटिक प्लांट्स भी हैं। These plants again by their reaction among themselves with the environment. अब ये प्लांट क्या करेंगे, फिर रिएक्शन करेंगे, मतलब जिस हैबिटेट में वो रह रहे हैं तो उनके लाइफ साइकिल की वजह से उस हैबिटेट में क्या चेंजेस आएगा, दैट इज कॉल्ड रिएक्शन। तो अब ये क्या करेंगे, ये floating stage वाले पौधे जो हैं ये रिप्लेस करते हैं, और रिप्लेस करते हैं किसको, रूटेड जो प्लांट्स हैं, rooted submerged प्लांट्स हैं उनको, और उनके उनका जो डोमिनेंसी है उसको ख़त्म करते हैं, उसके उसके जो काउंट है यानी उसका जो पॉपुलेशन है उसे कम कर देते हैं, और ये अगेन उस एनवायरनमेंट में एडप्ट हो जाते हैं, अपने आप को इस्टेब्लिश कर लेते हैं। इस्टेब्लिशमेंट के बाद में, सक्सेसिव एस्टेब्लिशमेंट के बाद में ये अपने लाइफ साइकिल वहाँ पर कंप्लीट करते हैं, और उसके बाद में इनका भी डेथ एंड डीके होता है। लाइफ साइकिल कंप्लीट होने का मतलब कि ये अपने इनिशियल ग्रोथ फेज से मैच्योरिटी में आएंगे, फिर रिप्रोडक्टिव फेज में आएंगे, रिप्रोडक्शन के बाद में ये फ्लावर और फ्रूट्स को प्रोड्यूस करेंगे, फिर अपने डेथ एंड डीके इनका हो जाएगा। And reaction among themselves with environment and make the pond less shallow. और जैसा इससे पहले वाले जो भी सक्सेसिव स्टेजेस जो थे उनके उनमें जो रिएक्शन हुआ था सेम प्रोसेस इसमें भी रिपीट किया जाएगा, और इनका डेथ एंड डीके होने के बाद इनका भी जो ऑर्गेनिक कंटेंट है वो जाकर करके बॉटम में सेटल्ड होने लगेगा, mixed with the clay and जो वहाँ पर जो क्ले है उसके संग में। अब इसमें क्या होगा, जब ऑर्गेनिक कंटेंट बढ़ेगा बहुत ज़्यादा और इसमें सॉल्ट का जो कंसंट्रेशन है, क्योंकि वाटर में कंटिन्यूस कुछ ना कुछ ऑर्गेनिक कंटेंट और बहुत सारे जो न्यूट्रिशनल जो कंटेंट हैं या केमिकल जो और भी लीटर्स हैं वो बढ़ते जाते हैं, तो इसकी वजह से उसमें जो सॉल्ट का कंसंट्रेशन है वो हाई होने लगेगा वाटर में, और सॉल्ट का कंसंट्रेशन हाई होने की वजह से water becomes unsuitable for those floating plants which are then replaced by the reed swamp plants. अब क्या होगा, इसमें हम लोग ये देख रहे हैं कि वाटर का जो केमिकल कंपोजिशन है, क्योंकि जब कंसंट्रेशन होगा सॉल्ट्स का तो ज़रूर उसका कुछ ना कुछ उसमें जो आयंस रिलीज होंगे उसकी वजह से सॉइल का जो पीएच है वो चेंज हो जाएगा, और धीरे धीरे ये जो एनवायरनमेंट है, है वाटर, ये जो वाटर है ये अनसुटेबल हो जाएगा फॉर floating stage के प्लांट्स के लिए। अब अगर कुछ floating स्टेजेस के प्लांट्स के बारे में मैंने कुछ एग्जाम्पल्स के एग्जाम्पल्स दिया था, तो इसमें देखते हैं कि एग्जाम्पल्स में क्या है। तो इसमें निम्फिया है जिसे हम लोग वाटर लिली कहते हैं, ये रूटेड सबमर्ज का, रूटेड फ्लोटिंग का एग्जाम्पल है। इसके अलावा नीलम्बो, ये भी रूटेड फ्लोटिंग का एग्जाम्पल है। इसके बाद में जो भी आते हैं ये सभी फ्री फ्लोटिंग, यानी साल्विनिया इज अ टेरिडोफाइट, ये भी फ्री फ्लोटिंग का एग्जाम्पल है। इसके अलावा लेमना, स्पायरोडिला, वुल्फिया, ठीक है, इसमें लेमना, स्पायरोडिला, वुल्फिया ये सभी एंजियोस्पर्म्स हैं। इसमें ये है आपका स्पायरोडेला, ये स्मॉल जो राउंड दिख रहे हैं ये सभी वुल्फिया। इसके अलावे जो एक और है ये छोटा leaf like structure that is Lemna.
और यहाँ हम लोग देखते हैं ट्रापा, ट्रापा जो पानी सिंघाड़ा होता है वो है। उसके अलावा एजोला, एजोला भी एक टेरिडोफाइट है और इसमें हम लोग लेमना भी देख सकते हैं, ये है एजोला, ये लेमना है। और ये सभी ट्रापा, एजोला, लेमना, साल्विनिया और स्पायरोडिला, वुल्फिया, तो साल्विनिया, ये सभी फ्री फ्लोटिंग के जो फ्री फ्लोटिंग हाइड्रोफाइट्स हैं उसके एग्जाम्पल्स हैं या फ्री floating stage के प्लांट्स के एग्जाम्पल हैं। अब आते हैं हम लोग फोर्थ स्टेज में, that is called reed swamp stage. अब reed swamp stage किस स्टेज को कहते हैं? इसमें अब जो वाटर का पीएच है वो इंक्रीज हो चुका है, वो चेंज हो चुका है और उसके अलावे उसमें सैलिनिटी बढ़ गई है। सैलिनिटी बढ़ने की वजह से ये फ्लोटिंग प्लांट्स को सपोर्ट नहीं करते हैं। तो इसमें कुछ स्पेशलाइज टाइप के प्लांट्स जो हैं जो एडेप्ट हो जाएंगे इस सैलिनिटी सेलाइन एनवायरनमेंट में, that are produced. और ये क्या करेंगे, ये अब रिप्लेस करेंगे जो फ्लोटिंग प्लांट्स हैं उन्हें और अपने आप को वहाँ पर डोमिनेंट कर लेंगे और सक्सेसिव वहाँ पर स्टेब्लिश हो जाएंगे। The stage occurs when the water is one to four feet deep. अब हम लोग ये चीज़ तो कॉमन देख रहे हैं कि जितने भी स्टेजेस आते जा रहे हैं एक के बाद एक, वो हर हर स्टेज में जो पॉन्ड है वो लेस डीप हो रहा है, यानी शैलोवर हो रहा है, नीचे से उसका जो बॉटम है वो इंक्रीज होता जा रहा है, उसमें और ज़्यादा मड ऐड होता जा रहा है और जो वाटर का कंटेंट है वहाँ पर वो कम होता जा रहा है। Includes the plant which are partly submerged. अब इसमें कैसे प्लांट्स आएंगे? वैसे प्लांट्स आएंगे जो कुछ सबमर्ज भी रहेंगे, मतलब उनका कुछ हिस्सा सबमर्ज रहेगा और कुछ हिस्सा वाटर के ऊपर रहेगा। And their roots and at the bottom and their foliage यानी लीव्स और स्टेम का part raise above the surface of the water. तो रूट जो है वो बॉटम के संग एंकर्ड रहेगा और जो बाकी जो उसका फॉलिएज है, स्टेम एंड लीव्स और uh, जो भी है उसका फ्लावरिंग पार्ट्स है, वो सभी जो सरफेस ऑफ वाटर के ऊपर में निकला हुआ रहेगा, रेज रहेगा, मतलब हम लोग ऊपर के सरफेस से उसको देख पाएंगे। The important plants containing this stage include include Typha, Scirpus, Phragmites, Rumex, Sagittaria. और ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं reed swamp stage के पौधों के, जिसके पिक्चर्स मैंने इमेजेस इसके बाद वाले स्लाइड्स में मैं आपको दिखाऊंगी। These plants cut off the light from the floating plants and in this way make the habitat still more unsuitable for them. अब ये प्लांट्स क्या हैं, ऊपर में इनका फॉलिएज बहुत लार्ज होता है और नीचे ये एंकर्ड होते हैं बॉटम से, तो इससे क्या होगा कि ये नीचे भी कंपटीशन देते हैं फ्लोटिंग प्लांट्स को, रूटेड जो फ्लोटिंग प्लांट्स हैं उनको, और जो above the above the water portion है वहाँ पर भी ये उसे कंपटीशन देते हैं। इसलिए कंपटीशन देते हैं क्योंकि ये स्पेस उनसे ज़्यादा लेते हैं, इनका जो फॉलिएज है वो ज़्यादा बड़ा होता है कंपैरेटिवली जो फ्लोटेड प्लांट्स हैं उनकी अपेक्षा। और ये वाटर, इस वाटर में भी ये सूटेबल, इस सैलिनिटी में भी ये रह सकते हैं। इस टाइप के जो प्लांट्स हैं that is called reed swamp plants. और रीड प्लांट्स इनको स्पेशलाइज एक कैटेगरी में रखा गया है, ये सभी प्लांट्स को हम लोग रीड प्लांट्स कहते हैं। अब reed swamp plants also make the water still shallower by settling down and sedimentary materials. अब देखिए हर बार एक ही चीज़ तो हम लोग रिपीट नहीं कर सकते हैं। अब होता क्या है कि हर एक जो प्लांट स्पीशीज़ नई आती है और स्टेब्लिश होती है उस एनवायरनमेंट में, वे अपने आप को वहाँ पर है, पहले तो हैबिचुएटेड करती है, वहाँ स्टेब्लिश करती है और सक्सेसिव स्टेब्लिशमेंट के बाद में वो रिएक्शन शो करती है। रिएक्शन क्या होगा, सेम जैसे इससे पहले आने वाले प्लांट्स का हुआ है कि वो फिर से वहाँ उस एनवायरनमेंट को अडॉप्ट करेगी, वहाँ अपना लाइफ साइकिल को कंप्लीट करेगी और फिर एंड में इसका भी डेथ एंड डीके, क्योंकि जिसका भी लाइफ है तो उसका एंड होना है, तो वो डेथ एंड डीके उनका होगा। और इसका भी जो ऑर्गेनिक कंटेंट है वो कहाँ जाएगा, वो डंप होगा उसी वाटरी एनवायरनमेंट में, और लास्ट में वो भी ह्यूमस कंटेंट और ऑर्गेनिक कंटेंट को वहाँ पर बढ़ाएगा और लास्ट में उसका सेडिमेंटेशन हो जाएगा लेक के बॉटम में। और लेक के बॉटम में सेडिमेंटेशन होने के बाद में क्या होगा कि लेक जो है वहाँ पर नीचे का बॉटम जो है और राइज होगा और वाटर कंटेंट वहाँ और कम हो जाएगा। और ये जो स्टेज है ये अब जिस तरीके से रीड स्वाम्प स्टेज के प्लांट्स के लिए सूटेबल नहीं रहेगा जितना पहले था। कुछ प्लांट्स अभी भी वहाँ जो स्टेब्लिश हो चुके हैं वो रहेंगे, लेकिन कंपैरेटिवली उनकी डोमिनेंसी कम हो जाएगी और उस वो रिप्लेस हो जाएंगे बाय मार्श मिलो स्टेज के जो पौधे हैं, या सेज मिडो स्टेज भी हम लोग कहते हैं, मार्श मिडो स्टेज या शेड मिडो स्टेज है, वैसे पौधे से ये रिप्लेस हो जाएंगे। अब इनके रिप्लेस होने के बाद में अब क्या होगा कि वे पौधे जो हैं वो सक्सेसिवली एनवायरनमेंट को कैप्चर करने लगेंगे। अब मैंने कहा था कि कुछ reed swamp stage के पौधे के यहाँ मैंने पिक्चर्स लगाए हैं। देखिए टाइफा है, ये मोनोकॉट प्लांट होता है। इसके अलावे ग्रासेस फॉर एग्जांपल स्क्रिपस, और इसके बाद फ्रैगमाइटिस, फ्रैगमाइटिस है। उसके बाद में ये सा, सारे मोस्टली रूमेक्स को छोड़ के सारे हम लोग यहाँ मोनोकॉट प्लांट्स देख रहे हैं। सैगिटेरिया भी है। तो ये जो एनवायरनमेंट है मोनोकॉट प्लांट्स के बहुत सारे डेवलपमेंट को प्रमोट करता है। टाइफा है, स्क्रिपस है, मतलब अबंडेंट ग्रासेस जो हैं इस स्टेज में मिलते हैं reed swamp स्टेज में। और इसके अलावे कुछ जो साग जैसे जो पत्तेदार पौधे होते हैं फॉर एग्जांपल रूमेक्स वगैरह, जो कि टॉलरेट कर सकते हैं थोड़े सैलिनिटी लेवल को, ठीक है। तो इस टाइप के जो प्लांट्स हैं वो इस स्टेज में, जो reed swamp स्टेज है, वहाँ हम लोगों को देखने के लिए मिलते हैं। और ये प्लांट कैसे, इनका हैबिटेट कैसा होगा कि ये स्वाम्पी एरिया में रहेंगे। स्वाम्प मतलब ये ऐसा एरिया रहेगा जो पॉन्ड के किनारे की तरफ जहाँ पर बहुत ही गीली यानी स्वाम्प यानी दलदली मिट्टी मिलेगी, ठीक है। तो दलदली मिट्टी में ही ये प्लांट्स जो हैं और वहाँ पर उस एनवायरनमेंट में दलदल दलदल में ऑक्सीजन का कंटेंट कंपैरेटिवली वाटरी वाटर वाले एरिया से कम होता है और सैलिनिटी हाई होती है। तो ऐसे एरिया में जो प्लांट्स एडॉप्ट हो सकते हैं वही प्लांट इस reed swamp stage में ग्रो करते हैं। अब नेक्स्ट है हमारा सेज मिडो स्टेज। अब मिडो स्टेज का मतलब है कि यहाँ पर जो सॉइल है कंपैरेटिवली उतना ज़्यादा स्वाम्पी नहीं होगा, ये भर भर मतलब गीली मिट्टी तो होगी लेकिन स्वाम्पी नहीं होगी, दलदल नहीं होगा वहाँ पे, ठीक है। और सेज, सेज मीन्स होता है छाया। छाया किस चीज़ का छाया? जैसे सपोज पॉन्ड है, पॉन्ड का जो वाटर है तो उसका जहाँ पर उसका बैंक ख़त्म होता है, मतलब किनारा ख़त्म होता है, उसके बाद जो ड्राई एरिया होता है, लैंड एरिया, वहाँ पर भी हम लोग देखते हैं कि वहाँ वाटर नहीं है, ठीक है। वाटर बॉडी का जो पानी है पूरा स्वाम्पी एरिया नहीं है वो, लेकिन जो मिट्टी है वहाँ पर उसमें गीलापन है, मतलब वहाँ पर एक एरिया है पूरा जो कि पॉन्ड के वाटर की वजह से नम है, नमी रहता है वहाँ पर, जैसे वेटलैंड वाले एरिया में होता है। ये सभी वेटलैंड में आते हैं, swampy region plus sedge meadow stage. तो ये जो लैंड है ये सारा वेटलैंड होगा और इसमें जो प्लांट्स होंगे, this stage includes hydrophytes and water loving plants. ये इस एरिया में ऐसे प्लांट्स होंगे जिनको कि वाटर ज़्यादा पसंद है कंपैरेटिवली ड्राई, मतलब मेसोफाइटिक से थोड़ा सा वेटलैंड प्लांट्स, मतलब इनको सालों भर थोड़ा पानी चाहिए, हमेशा चाहिए, बिना पानी के ये नहीं रह सकते हैं। The substratum at this hardly covered by one और टू इंचेस ऑफ वाटर। और ये ऐसा सबस्ट्रेटम है कि अगर कभी पानी रहा भी तो वहाँ पर एक से दो इंच ही वाटर जो है उस एरिया में रहेगा। So they say say that soil becomes marshy. अब मार्श मार्शी सॉइल यानी इस एरिया में ग्रासेस का अबंडेंट होगा ही, प्लस कुछ हर्ब्स जो है, हर्ब्स और श्रब्स भी वो वहाँ पर प्रोड्यूस हो जाएंगे। This is now invaded by numerous species of sedges like Juncus, Carex, Eleocharis, Polygonum. ये कुछ स्पीशीज़ हैं जो स्पेशली मोनोकॉट के स्पीशीज़ हैं ये सभी। और इसमें ग्रासेस, स्पेशलाइज ग्रासेस, ये ऐसे ग्रासेस होते हैं ना कि जो उस एरिया, वेटलैंड एरिया को छोड़कर करके और आप कहीं भी नहीं देख पाएंगे, किसी न किसी पॉन्ड या वाटर बॉडी के नज़दीक में ही ये सभी स्पीशीज़ के प्लांट्स आपको सेज मीडो वाले प्लांट्स देखने के लिए मिलेंगे। Many species of herbs like Mentha, Caltha, कंपैनुलुटा, कंपैनुलेटा, इस टाइप के जो प्लांट्स हैं, कंपैनुला, ये प्लांट्स हैं सभी, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो कि सेज मीडो में ये डाइकॉट के एग्जाम्पल्स हैं। तो कुछ मोनोकॉट प्लांट्स जो कि ग्रासेस, यूजुअली ग्रासेस ज़्यादा होते हैं इसमें, उसके अलावे कुछ कुछ मेंथा, मिंट वगैरह और मार्श में, जो मार्शी एरिया में जो मैरीगोल्ड्स होते हैं, यानी कंपोजिटी के कुछ फैमिलीज़ के मेंबर्स रहेंगे, ये सभी इस एरिया में ग्रो करते हैं। And also occur intermixed with the sedges. All these hydrophytes react upon the habitat, raise the surface by binding water carried and windborne soil. अब देखिए जैसे जैसे अलग अलग स्टेजेस आते हैं और इंक्रीजिंग सक्सेशन का जो प्रोग्रेशन है वो बढ़ता जाता है, वैसे वैसे दो काम होता है। पहला तो ये वाटर को यूज़ करते हैं और ट्रांसपीरेशन भी रेट रेट ऑफ ट्रांसपीरेशन भी बढ़ता जाता है। तो रेट ऑफ ट्रांसपीरेशन बढ़ने से क्या होगा कि हर एक इंक्रीजिंग सक्सेसिव स्टेजेस में ये कुछ ना कुछ वाटर जो है वो इवोपोरेशन से उसका उसमें कमी आती जाएगी। मतलब वाटर कंटेंट में जो ट्रांसपीरेशन है प्लांट का, उसकी वजह से जो वाटर है वो इवोपोरेट होकर करके कम होने लगेगा। उसके अलावे नीचे जो मड है, मड कंटेंट इंक्रीज होने लगेगा, उससे बॉटम का जो लेवल है वो इंक्रीज होता जाएगा। तो इधर से बॉटम भी इंक्रीज हो रहा है और वाटर भी वो लेस हो रहा है, यानी वाटर का भी जो लेवल है वो डिक्रीज होता जा रहा है। और ये जो दोनों कंडीशन मिलकर करके धीरे धीरे उस एरिया को, मतलब हाइड्रोफाइटिक से ये कंटिन्यूअस मेसोफाइटिक एनवायरनमेंट की तरफ शिफ्ट करेगा, पुश करेगा उसे। तो अब सेज मीडो स्टेज में क्या होगा, अब जो प्लांट है वो प्लांट डेब्रिस, यानी जो सेज मीडो के प्लांट्स हैं इनका डेथ एंड डीके होने के बाद ये क्या करेंगे, एक्युमुलेट होंगे प्लांट के बॉटम में, जिससे बॉटम रेज होगा। उसके अलावा ये ट्रांसपीरेशन हाई कर देंगे और transpiration high quantity of water, मतलब जितने बड़े बड़े प्लांट्स रहेंगे उतना ज़्यादा ट्रांसपीरेशन होगा, उतना वाटर लॉस होता जाएगा पॉन्ड का। This makes the soil more suitable for the mesophytes and terrestrial plants. अब ये जो अभी तक पॉन्ड था, कंटिन्यूअस पॉन्ड था, वो धीरे धीरे स्वाम्प, स्वाम्प से फिर sedge meadow stage, यानी जो गीला मिट्टी का जो स्टेज है उस स्टेज में ये ट्रांसफॉर्म होने लगेंगे कि स्वाम्प, स्वाम्प के बाद मार्श, मार्श के बाद में ये कंटिन्यूअस ड्राई होता जाएगा, वाटर कंटेंट कम होता जाएगा। और ये जो पूरा अभी तक जो पॉन्ड था ये एक ड्राई एरिया में, आ, मतलब कंप्लीट नहीं, अभी तक कुछ वेट ड्राई एरिया में ये, यानी मेसोफाइटिक और टेरेस्ट्रियल एरिया में ये ट्रांसफॉर्म होने लगेगा। और इसकी वजह से अब ये जो एनवायरनमेंट है ये कंप्लीट जो प्योर हाइड्रोफाइटिक प्लांट्स हैं उसके लिए अनसूटेबल हो जाएगा, क्योंकि वाटर कंटेंट बहुत ही लेस हो जाएगा और उस वाटर में और उस, उसका सैलिनिटी है वो बढ़ जाएगा, वाटर का कंटेंट इतना सफिशिएंट नहीं रहेगा कि हाइड्रोफाइटिक प्लांट्स ग्रो कर पाए वहाँ पे और उसके बाद वहाँ टॉलरेट कर पाएँ। तो ये क्या करेगा, ये सभी सरकम सरकमस्टेंसेस में जो हाइड्रोफाइट्स हैं वो किसी भी कीमत पर वहाँ अब और ज़्यादा स्टे और ग्रो नहीं कर पाएंगे और ये माइग्रेट होने लगेंगे और माइग्रेट होने लगेंगे और उस इस इनको रिप्लेस करता जाएगा, क्योंकि ये सूटेबल नहीं रहेगा तो हाइड्रोफाइट्स जो है उनका डेथ एंड डीके होता जाएगा और ये वहाँ पर जो दूसरे डोमिनेंट स्पीशीज़ हैं यानी जो मेजोफाइटिक प्लांट्स हैं वो ग्रासेस हो गए या वुडी प्लांट्स हो गए, वो वहाँ पर उसे रिप्लेस कर करके अबंडेंट होने लगेंगे। और ये जो स्टेज है ये फिर प्रमोट करेगा woodland stage को। तो अब woodland stage में जाने से पहले हम लोग कुछ जो सेज मीडो के प्लांट्स हैं उनको हम लोग देखने और पहचानने की कोशिश करते हैं। जैसे जंकस है, देखिए ये ग्रासेस ग्रासी है, ये वाटरी एनवायरनमेंट में जहाँ पर भी पॉन्ड्स होंगे वहाँ होगा। उसके अलावा कैरेक्स, कैरेक्स भी ग्रास का ही एक मतलब ग्रासेस में ही आएगा, ग्रासेस की फैमिली का है। इलियोकैरिस भी ग्रासेस ही है। ये सभी मोनोकॉट के एग्जाम्पल्स हैं। इसके बाद में पॉलीगोनम के स्पीशीज़ हैं, मेंथा, कोल्टा एंड कंपैनुला, ये सभी एग्जाम्पल्स हैं जो कि एग्जाम्पल्स वहाँ जिन प्लांट्स के एग्जाम्पल्स के बारे में वहाँ बताया गया है, यहाँ उसके इमेजेस आप लोग देख सकते हैं कि किस तरीके से ये प्लांट्स होते हैं और किस टाइप के एनवायरनमेंट में रहते हैं विथ हैबिटेट। यहाँ पर ये इमेज जो है वो शेयर किया गया है। उसके अलावा अब ये जो प्लांट्स हैं ये सभी रिप्लेस हो जाएंगे woodland stage से। woodland stage किसे कहेंगे? अब इस इसमें वैसे प्लांट्स होंगे जिनमें जो स्टेम है वो वुडी होगा। अभी तक क्या थे? अभी तक हर्ब थे, ग्रासेस थे, ये थे ना, हर्ब और ग्रासेस थे। अब ये हर्ब और ग्रासेस जो हैं ये रिप्लेस होते जाएंगे श्रबी स्पीशीज से, यानी श्रब होंगे। हर्ब क्या है? हर्ब वैसे पौधे होते हैं जिनका स्टेम जो होता है सॉफ्ट होता है, सॉफ्ट होता है मतलब इजीली वो उनको तोड़ने से वो टूट जाता है। लेकिन woodland stage में श्रब कैसे होते हैं? श्रब वैसे होते हैं जिनका जो स्टेम है वो वुडी होता है, उसको ईजीली आप तोड़ नहीं सकते हैं, जैसे भी उनको कोई ना कोई आपको टूल चाहिए होगा उनको उनके स्टेम को कट करने के लिए। तो वैसे प्लांट्स यहाँ डोमिनेट करेंगे। अब कैसे करेंगे? If the climate is dry and then the former stage produce a grassland but under moist climate a climate a woodland is form containing certain shrubs and small trees. देखिए जब तक वहाँ पर वाटर का कंटेंट थोड़ा भी रहेगा तो वो एरिया जो है वो वो वेटलैंड ग्रासेस से भरा रहेगा। और वेटलैंड ग्रासेस बहुत ज़्यादा होने की वजह से हम लोग अभी तक बहुत सारे स्टेजेस में हमने देखा मोस्टली ग्रासेस थे, तो वो क्या होगा, पहले वो जो पूरा एरिया है वो हाइड्रोफाइटिक तो वो पूरा स्टेज ख़त्म हो गया क्योंकि वाटर कंटेंट वहाँ का ख़त्म हो चुका है, करीब करीब ख़त्म होने के कगार पे है। जो है भी वह सॉइल के संग में पूरा मिक्स हो चुका है। मेजोफाइटिक एनवायरनमेंट वहाँ डेवलप होने लगा है क्योंकि अबंडेंट वाटर वहाँ पर ख़त्म हो चुका है due to shallowing of lake और पॉन्ड। और उसके अलावे जो वेस्ट डेब्रिस है ह्यूमस के फॉर्म में वो डिपॉजिट होते होते बॉटम में वो इंक्रीज हो चुका है बॉटम का लेवल ऊपर तक। उसके अलावा ट्रांसपीरेशन रेट हाई होने की वजह से वाटर जो है वो पूरा का पूरा इवोपोरेट हो गया है, बस खाली जो सॉइल वाटर है वो बचा है। तो ये जो एनवायरनमेंट है ये पहले तो ग्रासलैंड वहाँ पर डेवलप होने के लिए वेट जो ग्रासेस होते हैं, वेटलैंड के जो स्पेशलाइज ग्रासेस होते हैं उनके ग्रासलैंड को ये प्रमोट करता है। पहले वहाँ पर ग्रासलैंड डेवलप होता है और ये ग्रासलैंड स्टेज जैसे जैसे और ड्राई होता जाता है ये वहाँ वहाँ पर जो बरसात के मौसम में या वेट मॉइस्ट जब सीज़न आता है तो उसमें कुछ ट्रीज़ के, स्मॉल ट्रीज़ के ग्रोथ को प्रमोट करता है। और this stage is characterize by the plants that can tolerate water logged soil around their root. और ये कैसे प्लांट्स होते हैं, ये जो ट्री यहाँ ग्रो करने वाले होते हैं या श्रब जो है वो ग्रो करने वाले होते हैं, वो भी ऐसे होते हैं जो कि वाटर लॉग्ड एनवायरनमेंट को उनका रूट जो है वो टॉलरेट कर लेता है, यानी कम्प्लीटली मेसोफाइटिक नहीं, लेकिन जहाँ पर वाटर कंटेंट हाई है और आ, मतलब वेटलैंड ट्रीज जो हैं वो यहाँ पर डेवलप हो जाते हैं। For example plant species present at this stage are Salix, जिसको हम लोग श्रबी विलो कहते हैं, कॉर्नस, डॉगवुड्स, ट्री विलोज, यानी जितने विलो के एग्जाम्पल्स हैं ये सभी वेटलैंड और प्लांट्स हैं, ये सभी वहाँ पर ग्रो करते हैं। और these plants by the reaction made the soil unsuitable for themselves and more suitable for shade enduring herbs with grow among the trees and shrubs. अब ये प्लांट क्या करेंगे, पहले तो जितना वहाँ पर वाटर कंटेंट है उसमें ये अडॉप्ट कर जाएंगे, लेकिन धीरे धीरे जो वाटर कंटेंट है वहाँ का कम होता जाएगा, जो सॉइल में जो वाटर कंटेंट है कम होता जाएगा, और इसकी वजह से ये जो प्लांट्स हैं ये अपने लिए भी वो एनवायरनमेंट सूटेबल नहीं हो पाएगा। तो ये अपना बहुत ज़्यादा इनका जो woodland stage में ट्रीज़ जो हैं वो करीब करीब नहीं होकर करके दूर दूर होंगे, कुछ स्पेशलाइज ट्रीज़ होंगे जैसे सैलिक्स या विलो हम लोग कहते हैं, विलो प्लांट्स हैं ये सभी, सैलिक्स हैं, कॉर्नस हैं और ट्री विलोज हैं, ये सभी एग्जाम्पल्स हैं woodland स्टेज के। और इसमें श्रब्स ज़्यादा होंगे और ट्रीज, स्मॉल ट्रीज स्कैटर्ड होंगे। अब इस स्टेज के बाद में एंड में आएगा climax community, क्योंकि अभी तक ये ये उस मेसोफाइटिक एनवायरनमेंट को, मतलब हाइड्रोफाइटिक से मेसोफाइटिक एनवायरनमेंट में एंटर कर चुका है। तो अब ये जो स्टेज है ये अब सूटेबल है फॉरेस्ट के ग्रोथ के लिए, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर श्रब्स भी हैं, यहाँ पर ग्रासेस भी हैं, यहाँ पर कुछ ट्री भी एंटर हो चुके हैं इस रीजन में। हाइड्रोफाइटिक जो एनवायरनमेंट था वो पूरा ख़त्म हो चुका है या कुछ सीज़न में लिमिट हो चुका है, जब वाटरी सीज़न हो, रेनी सीज़न हो, उसमें वो लिमिट हो चुका है। उसके बाद सालों भर वहाँ पर वाटर का अवेलेबिलिटी मॉडरेट है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं है, बल्कि मेसोफाइटिक एनवायरनमेंट को वो प्रमोट करता है। और इसकी वजह से ट्रीज़ की वजह से जो आसपास के एरिया है वहाँ से बहुत सारे सीड्स वगैरह और बर्ड्स की जो एक्टिविटी है वो बढ़ने की वजह से बहुत सारे सीड्स वहाँ आने लगेंगे अलग अलग ट्रीज़ के, और जो लार्ज डोमिनेंट ट्रीज़ जो होते हैं फॉरेस्ट के, उस टाइप के जो ट्रीज़ हैं वहाँ पर, वो वहाँ आकर कर करके ग्रो होने लगेंगे। दिस रिप्रेजेंट, अब क्या है ये सेवेंथ और ये climax community की तरफ ये पूरा ग्रोथ जाने लगेगा और जो क्लाइमेक्स और forest stage को ये अटेन कर लेगा। अब ये forest stage क्या है? This represent the final stage of hydrarch. It includes mixed forest of alder, willow and cottonwood, Ulmus, Fraxinus, Quercus etcetera. अब हमने देखा कि जो woodland stage में जो विलो प्लांट थे उसी के डोमिनेंसी वाले जो फॉरेस्ट हैं वो ट्रीज डोमिनेंसी वाले फॉरेस्ट ही forest stage में भी हम लोगों को देखने के लिए मिलते हैं। After a few generations pure forest of oaks and hickories may develops and terrestrial forms now occupy the habitat. अब क्या हुआ है, हमने स्टार्ट कहाँ से किया था? हमने स्टार्ट किया था हाइड्रोफाइटिक हैबिटेट से, जो एल्गी स्टार्ट पायोनियर स्पीशीज थे एल्गी। अब ये कंटिन्यूअस एक दूसरे को अलग अलग स्टेजेस से रिप्लेस करते करते एंड में ये climax community में ये इस्टेब्लिश हो चुका है और ये यहाँ से ये स्टेबल एनवायरनमेंट प्रोड्यूस करता है मेसोफाइटिक हैबिटेट का। और इस जो क्लाइमेक्स कम्युनिटीज़ के कुछ प्लांट्स हैं, यहाँ हम लोग देख सकते हैं एल्डर के प्लांट्स को, विलो है, कॉटनवुड है, उसके अलावा कर्कस है, अल्मस है और फ्रैक्सिनस है। इस टाइप के जो प्लांट्स हैं वो इस एनवायरनमेंट में डोमिनेंट हो जाएंगे और ये फॉरेस्ट एक स्टेबल फॉरेस्ट कम्युनिटी को ये डेवलप कराएगा। अब ये हमारा एंड स्लाइड, और इसमें क्या है stages of hydrosere का अभी तक मैंने जितना समझाया उसे इमेज के फॉर्म में यहाँ पर रखा गया है। तो सबसे पहले देखिए क्या था, अगर एक इसे रिवीजन के फॉर्म में लें तो सबसे पहले क्या था, न्यूली फॉर्म्ड पॉन्ड था। अब उस पॉन्ड में उसके बाद उसमें कुछ एल्गी या फाइटोप्लैंक्टन्स जो हैं वो ग्रो करते हैं और इस स्टेज को हम लोग कहते हैं phytoplankton stage. और ये क्या है, ये है पायोनियर स्टेज, इस पूरे सक्सेशन का पायोनियर स्टेज है। इसके बाद के जो स्टेजेस हैं ये सारे seral community है अप टू woodland स्टेजेस तक, यहाँ तक ये पूरा seral community है क्योंकि ये हर एक ये एक एक स्टेज एक एक शेयर है। तो पहला जो शेयर होगा that is rooted submerge stage, और इसमें देखिए वाटर का लेवल कहाँ है और प्लांट्स यहाँ पर, ये जो इसका डेथ एंड डीके के बाद में यहाँ पर कुछ मड फॉर्म हो गया, इस मड में एंकर्ड रूटेड प्लांट्स जो है सबमर्ज प्लांट्स वो प्रोड्यूस हो गए। सबमर्ज यानी वाटर के अंदर ही वो लाइफ अपना पूरा लाइफ साइकिल को कंप्लीट करेंगे। इसके बाद में चूँकि ये जो नीचे का इनके भी डेथ के बाद में सिल्टिंग होगी और सिल्टिंग होने के बाद में ये जो शैलो मतलब वाटर जो है वो शैलो हो जाएगा और रेज हो जाएगा इसका बॉटम, जो कि प्रमोट करेगा floating stage के प्लांट्स को, क्योंकि सबमर्ज के लिए वाटर जो है वो इनसफिशियंट हो जाएगा। उसके बाद में जो थर्ड स्टेज है, इनके भी डेथ floating stage के पौधे के डेथ एंड डीके होने के बाद में ये जो मड कंटेंट है या बॉटम है ये और राइज हो जाएगा और यहाँ पर वाटर बहुत ही कम यहाँ रह जाएगा और इससे वैसे और सैलिनिटी बढ़ जाएगी वाटर की, तो reed swamp stage के जो पौधे हैं दलदली एरिया ये हो जाएगा क्योंकि ये गीली रहेगी मिट्टी और इसके ऊपर कुछ वाटर भी रहेगा, तो ये स्वाम्पी स्टेज के पौधों को प्रमोट करेगा। इसके बाद में ये जब इनका जब डेथ एंड डीके होगा तो फिर ये भी बॉटम में सेटल्ड होंगे और ये पूरा जो बॉटम है उसे रेज कर देंगे। और यहाँ पर बस नामो निशान निशान मतलब थोड़े से वाटरी कंटेंट, मतलब ऐसा एरिया रहेगा जहाँ पर वाटर बहुत ज़्यादा नहीं है। यहाँ देखिए पानी नहीं दिखता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पानी जो है वो पूरे मड में ये एब्जॉर्ब रहेगा। और इस टाइप के जो प्लांट्स हैं यहाँ पर sedge meadow stage के प्लांट्स जो हैं वो ग्रो करेंगे। अब धीरे धीरे ये क्या होगा, ये ट्रांसफॉर्म होने लगेगा मेजोफाइटिक स्टेज से। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ऊपर में बहुत ज़्यादा वाटर लॉगिंग खत्म हो चुका है sedge meadow stage में ही, और ये अब जो एनवायरनमेंट है ये मेजोफाइटिक एनवायरनमेंट की तरफ में ये मूव कर गया है। इसमें कुछ श्रब्स होंगे, यहाँ देख रहे हैं बीच में श्रब्स को दिखाया गया है, वुडी श्रब्स होंगे और इसके अलावा स्कैटर ट्री होंगे, मतलब दूर दूर फैले हुए कुछ स्मॉल ट्रीज होंगे। और ये फर्दर और ज़्यादा डेवलप होगा और ये climax community को अटेंड कर लेगा। मतलब ये ट्रीज तो रहेंगे ही, श्रब तो रहेंगे ही, इसके अलावा कुछ लार्ज ट्रीज जो हैं वो भी यहाँ पर डेवलप हो जाएंगे और ये पूरे एडेप्टेड होंगे उस एनवायरनमेंट में और ये पूरा एक स्टेबल जो फॉरेस्ट है उसे प्रोड्यूस करेंगे, that is called climax community. तो सबसे स्टार्टिंग ये हो गया एल्गी और phytoplankton stage, that is pioneer community, और ये हो गया आपका climax community सबसे एंड में। और इसके बीच के जो स्टेजेस हैं वो कंटिन्यूअस चेंज होते रहेंगे। फाइटोप्लैंक्टन चेंज को रिप्लेस करेगा root swamp, rooted submerge stage उसको रिप्लेस करेगा floating stage, उसको रिप्लेस करेगा reed swamp stage, रीड से फिर sedge meadow, सेज से वुडलैंड और वुडलैंड से फाइनली forest stage. ये हो गया आपका hydrosere और ecological succession in a pond. इससे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं और मुझे उम्मीद है कि ये पूरा प्रोसेस आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो kindly subscribe my channel and like and share it. Thank you very much.